सभी लोगों को हमारा नमस्कार। मैं एक सूचना देना चाहता हूँ आपको कि आ, मैं अमेरिका से चल चुका हूँ और मैं हिंदुस्तान की तरफ आ रहा हूँ और धीरे धीरे करके अमेरिका से हिंदुस्तान पहुँच जाऊँगा। तो मैं क्यों आ रहा हूँ? क्योंकि बहुत कुछ हो चुका है और कितने ही लोग इस Coronavirus को लेकर के इस संसार से चल दिए। मैं अपना संदेश, शांति का संदेश सबके आगे रखना चाहता हूँ। मैं लोगों को ये सलाह देता हूँ कि इस समय में भी हिम्मत रखनी चाहिए। जो कुछ हो गया है हो गया है, परंतु सबसे बड़ी बात यह है कि हम आगे कैसे चलें, क्योंकि ये तो बहुत ही आसान बात है कि हम भूल जाते हैं कि और भी कुछ है। गम में, अशांति में, घबराहट में हम यही चीज़ें भूल जाते हैं कि एक चीज़ और हो रही है, और वो क्या है कि अभी भी इन हालातों के बावजूद भी एक श्वास, एक ज़िंदगी आ रही है, एक आशीर्वाद अभी भी हमको मिल रहा है। चाहे कुछ भी हो, चाहे कुछ भी हो, परंतु ये संभावना भी हमारे आगे है कि हम आगे कैसे चलें, किस प्रकार हम इस बात को समझ पाएं अपने जीवन के अंदर कि ये जो मौका मिला है इसको किसी भी तरीके से खोना नहीं है। चाहे कैसी भी बाधा हमारे रास्ते में आए, चाहे जैसे भी कितनी भी चट्टानें आएँ, कितने भी पत्थर आएँ, पर हमको आगे बढ़ना है। इस संदेश को लेकर के मैं आप सब लोगों के समक्ष आ रहा हूँ और मुझे यही आशा है कि इस समय में आ, जो भी परिस्थितियाँ हैं उनको तो हम भूल नहीं सकते हैं, परंतु उनके बावजूद भी हम आगे बढ़ सकते हैं। तो मुझे यही आशा है कि जो प्रोग्राम होंगे वो आपको सूचना मिल जाएगी कहाँ कहाँ आप आ सकते हैं। अब अभी भी Coronavirus तो है, तो हमको सारे आ, जो भी पाबंदियाँ हैं वो लेनी पड़ेंगी ताकि ये Coronavirus और ना फैले। तो जो भी प्रोग्राम होंगे, चाहे छोटे हों चाहे बड़े हों, किसी न किसी तरीके से आप तक ज़रूर पहुंचेंगे। और मुझे यही आशा है कि ये जो Coronavirus की सिचुएशन है, जो परिस्थिति है, ये काबू में हो और लोग आ सकें और प्रोग्राम बढ़िया हो सकें। तो मेरे को तो यही आशा है कि मैं बहुत ही जल्दी आप लोगों के सामने हूँगा। नमस्कार।